इंसान dogs को घर में पालते हैं और इसको mens best friend भी कहा जाता है। एंशिएंट टाइम्स में dogs को हंटिंग या होम डिफेंस के लिए पालते थे। ये आपके लिए शॉकिंग होगा कि dogs फोर मिलियन इंसानों को काटते हैं हर साल। पर आप ये ध्यान रखें कि dogs को सही ट्रेनिंग दी जाए तो वो सबसे ज़्यादा वफादार होते हैं। तो चलिए आज हम दिखाते हैं टॉप फाइव dogs जिसे घर में रखना तो बैन है ही, पर कोई कोई कंट्री में इलीगल भी है। नंबर फाइव pitbull pitbull को पहले ब्रीड किया था ताकि ये डेंजरस हंटिंग dogs और फाइटिंग dogs बने। इनका नाम खराब हुआ क्योंकि ये dog fights के लिए यूज़ किए जाते थे। pitbull बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव होते हैं। जब तेरह साल का सर्वे किया गया तो पता चला कि pitbull में 280 से ज़्यादा इंसान की जान ली है अमेरिका में। ऊपर से pitbull बहुत स्मार्ट होते हैं और उनकी बॉडी स्ट्रेंथ बहुत ही अच्छी होती है। अगर बराबर ट्रेनिंग की जाए तो ये बहुत ही वफादार और केयरिंग डॉग बन सकते हैं। ये इतने इंटेलिजेंट होते हैं कि इनको बहुत से घर के काम करते हुए देखे गए हैं। पर ट्रेनिंग ना मिलने से या गलत ट्रेनिंग देने से ये बहुत ही खतरनाक हो सकते हैं। Number four Dogo Argentino. Dogo Argentino को दुनिया का सबसे ताकतवर कुत्तों में से एक माना जाता है। इनको बिग गेम हंटिंग के लिए यूज़ करते हैं। इनको पालना बैन है यूक्रेन, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और यूके में। अर्जेंटीना में एक घटना हुई थी नवंबर फोर 2020 में। दो साल की बच्ची को अचानक से अटैक किया Dogo Argentino ने। ये डॉग वो फैमिली ने सालों से पाला हुआ था। अटैक करने का रीजन तो नहीं पता चला, क्योंकि वो डॉग ने पहले कभी एग्रेशन नहीं दिखाया था। वो लड़की तो बच नहीं सकी, पर इससे पता चलता है कि Dogo Argentino कितने अनप्रिडिक्टेबल है। 2012 में एक लाइव शो में मैक्स नाम के एक Dogo Argentino ने छोटा हमला किया एंकर पे और उसका पूरा होठ कट गया। उसको 70 टाके लेने पड़े इस छोटे से हमले के बाद। नंबर थ्री, Siberian husky. आपने ये नाम तो सुना ही होगा, ये पॉपुलर डोमेस्टिकेटेड dog breed है। इनका फर और इनकी आंखें देखने से ये ब्रीड सबसे ज़्यादा ब्यूटीफुल ब्रीड माना जाता है। इनको ओरिजिनली स्लेज dogs यानी कि बर्फ़ में सामान को धक्का मारने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। ये डॉग इतने स्मार्ट होते हैं कि अपना गले का पट्टा भी खिसका खिसका के निकाल सकता है। इसके लिए इनका मिसिंग होने की कंप्लेंट सबसे ज़्यादा होती है। हस्की इंसान पे जल्दी अटैक नहीं करता, पर इनको भी इंसान पे अटैक करते हुए देखा गया है। पर यह अटैक तभी करता है जब इनको मिसट्रीट किया गया हो या फिर गलत ट्रेनिंग दी गई हो। इनका बाइट फोर्स 406 पीएसआई का होता है, मतलब हस्की ने अगर आप पे अटैक किया तो आपका कोई चांस ही नहीं कि आप बच पाओगे। Number two, the bull mastiff. ये one of the largest breed of dog in the world है। ये बहुत पावरफुल और स्ट्रांग होते हैं। ये ओरिजिनली guard dogs थे। अपने फैमिलीज और घर को गार्ड करने में ये इतने एग्रेसिव होते हैं कि ये किसी पे भी अटैक कर सकते हैं। इसके लिए इनका इंसान पर अटैक बहुत ही ज़्यादा फ्रीक्वेंट देखा गया है। मोस्ट अटैक ऑन ह्यूमंस में ये सेकंड नंबर पे आते हैं। इनका अटैक इतना फेटल नहीं होता, पर अगर आप इनको कोई घर गार्ड करते हुए देखे तो आप संभाल के ही जाइएगा। Number one, rottweiler.
यूएसए में rottweiler रिस्पॉन्सिबल है मैक्सिमम डॉग अटैक्स करने में। आधे से ज़्यादा डॉग अटैक्स यूएसए में rottweiler करते हैं। rottweiler के बड़े दांत, अनबिलीवेबल स्ट्रेंथ और स्ट्रॉन्ग बिल्ड उनको one of the most dangerous dog in the world बनाता है। rottweiler बहुत ज़्यादा टेरिटोरियल होते हैं और उसके लिए ये किसी पे भी अटैक कर सकते हैं। इनको पालने वाले को इनको कंट्रोल करना आना चाहिए, क्योंकि बहुत सी बार देखा गया है ये अपने ओनर को ओवर पावर करते हुए। कहा जाता है rottweiler को बच्चों के साथ अकेले नहीं छोड़ना चाहिए। मार्च 2019 में कैलिफ़ोर्निया में दो rottweiler ने एक बच्चे को मार डाला जो अपने घर के फ्रंट यार्ड में खेल रहा था। तो फिर आप अगर इनको पालना चाहे तो ध्यान रखें कि इनको बराबर से ट्रेनिंग दे। इनको बराबर से ट्रेनिंग देने से ये बहुत अच्छे guard dogs बन सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। ये हमें एनकरेज करेगा आपके लिए वीडियोस बनाने में इन अद्भुत और खूबसूरत जानवर पे।